हेलो एब्रीमार्ण बेलकब तो माई चैनल वीलाफ वार्चुन डबल डबल वन कैसे हो आप लोग आप सब बहुत अच्छे हो गाइस आज की जो वीडियो है वे पिकक कार्ड रीडिंग नहीं होगी बलकि एकलिप्टिक रीडिंग होने वाली है और आज का टॉपिक ये रहे आपको लेके क्या है आपके बारे में क्या चीज़े सोच रहे हैं कैसे हैं वो और आपको क्या मेसेज़ेस देना चाहते हैं क्या आपसे कहना चाहते हैं यह सब हम देखेंगे तो अगर आप इस वीडियो को देख रहे हो तो एंड तक जरूर देखेगा गाईस ताकि आप अ उनके बार में सोच रहे हो उनके actual thoughts क्या है इस वक्तों के so guys ये एक timeless general reading है जंडर specific भी नहीं है तो male female दोनों ही आप लोग इसे देख सकते हूँ okay guys चलिए देखते हैं तो जब तक मैं shuffling करी हूँ आप लोग फ्लीज positive रहिएगा अपने manifest करते रही है और थोड़ा सा focus बना के लखे अपने person के बारे में अपने partner के बारे में ताकि energy जो है वो accurate collect हो पाए तो guys अगर आपको paid person readings करवानी है या फिर crystal stones energized form में बाई करने है पर्चेस करने है ठीक है तो आप मेरा वार्टसल नमबर वीडियो में भी दिख रहा होगा description box में भी है इंस्टा आइडी एमेल आइडी भी है तो वहां जाके आप मुझे contact करके अपनी person readings के लिए booking करवा सकते हो या stones crystals कर सकते हो अपने love life को ठीक करने के लिए career में growth लाने के लिए healing के लिए किसी भी तरह के ओके या फिर lessons लेने के लिए भी आप मुझे contact कर सकते हो के जो गाई जब तक मैं shuffling कर रही हूं थोड़ा सा फोकस बना के रखें और थोड़ा सा पेशन्स रखिएगा क्योंकि मैं पहले अच्छे से कार्ड निकाल लेती हूं shuffling करके देन मैं आपको सारी situation दोताऊंगी देखते हैं गाईज eight of pentacles odd sign ठीक है वैसे ये सारे signs वालों के लिए है ठीक है मैं बता दू ten of pentacles air sign fire sign water sign air sign water sign fire sign earth sign ठीक है सारे signs वालों के लिए है ये page of swords king of pentacles okay तो ये जो परसन आपको स्टॉक कर रहे हैं guys एक वक्त जिस वक्त आप reading देख रहे होना हो सकते है कि उसी वक्त ये परसन आपको stock कर रहे हूं या फिर इन्होंने आज भर पूरे दिन ही आपको stock किया है maximum time इन्होंने आपको stock किया है आज definitely stocking mode पर आपको stock कर रहे हैं इस वक्त पर ओपर कर देती हूं cards ताकि आप लोगों को अच्छे से दिखें यहां पर है दा हर्मिट यह जो परसन आइसोलेटिड है guys बहुत जाद सोच रहे हैं आप दोनों के रिष्टे को लेके इस वक्त अकेले हैं अगर आप सोच रहे हो कि कोई दूसरी रिलेशन्शिप में हैं या किसी और को भी यह प्यार बाट रहे हैं तो ऐसा बिल्कुल नहीं है या आपके बारे में सोच रहे हैं इस वक्त कुछ के रिलेटेड कुछ प्रॉब्लम्स हैं या कुछ महनत यह कर रहे हैं अपने जिंदिगे में आगे बढ़ने के लिए सेल्फ ग्रोथ के लिए टू ओफ पेंटिकल्स अगें फैमिली इशूस और फाइनेशल इसूस मुझे जादा देखे रहे हैं जिसमें वह वाक कर रहे हैं इस वक्त तो यह चीज मुझे आपर दिख रही है और भी देखते हैं कार्ज मैं अच्छे से बताऊंगे आप लोग यह जो परसन है और आप जो हो बहुत दा स्टक फिल करते हो आप दोनों बहुत दा ओवर थिंक करते हो एक दूसरे के बारे में बहुत दा सोचते हो ठीक है और कुछ भी कुछ सोचते रहते हो ओके तो यह जो परसन है इस वक्त आपको डेफिनेटली स्टॉक कर रहे हैं यह आपने फाइनसेस पर फैमिली भी ध्यान दे रहे हैं, यह जो परसन है बहुत अकेला पन महसूस कर रहे हैं, यह जगलिंग करते ठक चुके हैं, अगर आप दोनों के बीच में कुछ इशूस थे रिगार्डिंग तो यह जो परसन है बहुत परिशान हो गए, और यह जो है बह आपको कभी नहीं खो पाएंगे, क्योंकि इन ऐसा लग रहे है कि आप दोनों का एक eternal bond है, आप दोनों का एक emotional bond बन चुका है, जो की तोड़ा नहीं जा सकता, ठीक है, बहुत ज़्यादा emotional connection बना है आप दोनों का, और यह परसन बहुत ज़्यादा emotionally इस वक्त फील कर रहे है आपके लिए, जिसके विए से यह जो परसन है, अपने personal problems को याद कर करके, बहुत ज़्यादा sad होते वे जा रहे हैं, बहुत ज़्यादा isolated हो चुके हैं, और बहुत ज़्यादा सोच रहे हैं कि अगर यह आप से इतना प्यार करते हैं, तो कहीं आपको यह खोना दे, ठीक है यह जो परसन है आपके साथ एक stability चाहते हैं और आपके साथ कुछ वक्त बिताना चाहरे हैं, हो सकता है कि जो वक्त इन्हें आपके साथ बितानी है, या जो time spent करना है, वो आपके साथ यह करना ही पाते हैं, हो सकते है, communication अच्छे से नहीं हो पाता है, मिल नहीं पाते हो, तो यह जो person आपको ही stability देना चाहते हैं और आपके साथ यह future देखते हैं ठीक है लेकिन इन दोनों के बीच में eight of pentacles आना है तो definitely यह जो person है अपने finances पे अपने career में work कर रहे हैं ताकि इनके पास वो power आए ताकि इनके पास ability रहे ताकि वो independent रहे ताकि उनके पास stability रहे जिसके विए से यह आपको commitment दे पाएं और आपके साथ एक future बिल्ड कर पाएं जैसा वो चाहते हैं ठीक है हो सकते हैं कि उन्होंने कभी भी आपको अच्छे से confess नहीं किया हो कि वो ही आपके साथ future करके रखा हुआ है guys ठीक है definitely बहुत दद अकेला अपन महसूस कर रहे हैं और बहुत दद डर भी रहे हैं ठीक है और एक balance चाहते हैं अपने जिंदिगे में लेकिन वो balance बन नहीं पा रहे है क्योंकि इनका दिमाग कहीं हो रहे है दिल आपके पास है दिमाग कहीं और चल रह और भी देखते हैं stress देखिए definitely this person के life में कुछ stress है अब भी बहुत दा stressful है बहुत दा pressure है इनको पर किसी चीज़ को लेके जातर मुझे family issues और career finances issues दी लग रहे हैं ठीक है कोई third person मुझे आपर नहीं दिख रहे है कि कोई और रिष्टा है किसी और के साथ अपना time मिता रहे है है या किसी और को अपना प्यार दे रहे हैं ऐसा बिल्कुल नहीं है आपके बारे में ही सोच रहे हैं चीक है मुझे लग रहे हैं यह जो person है आपको बहुत कुछ कहना चाहते हैं guys ओके और भी देखते हैं फाइटिंग यह जो person है अपने personal life में लड़ रहे हैं लड़ रहे हैं लड़ रहे हैं इनके आसपास इंवायर्मेंट है कुछ खास नहीं है कुछ family issues भी चल रहे हैं हो सकता है कि यह अपने family से भी आपके आपके लिए बात करना चाहते हैं लेकिन इनके family से यह डर रहे हैं क कैसे यह confess करें कैसे यह बोलें ठीक है तो कही नहीं है बहुत जादा मतलब दिलो दिमाग से लड़ रहे हैं इस वक्त एक्जिस्टेंस इस person को अभी realize हो रहा है कि आपके importance क्या है और यह person आपको money manifest कर रहे हैं ठीक है क्योंकि यह जो person है बहुत जादा connected feel करते हैं आप से की आपको बहुत ज़राच आए आपके बारे में ही सोच रहे हैं इस वक्त ओक्योंके बहुत जादा मिसकर आपको वह सारे memories को व्याद करें जो पिहर पहले आपके साध्साथ एक नहीं शिरूआत करना चाहरे हैं फी यह इस वक्त चाहरें कि कूछ आहे कि यह नई जिन वहाइटो फोस ग्रम इतया है थोड़ते शोंओ तो तो किरीचन है यह थियुक्षिय नहीं ke además आता है लुटक कर रहे हैं एक नडवेस वॉन--"धो कर चाहिए-धो, डखता है, युछ स içटिड़ीवर्ण कर रहे हैं 6-20 यन्हुट जो परसन है धीरे-धीरे आपके बातों को जो हो सकते हैं कि पहले इन्होंने आपको फॉर ग्रैंटेट लिया था अब यह समझ रहे हैं अगर यह कन्फ्यूस थे या फिर आपके जो फीलिंग्स है वो समझ नहीं पा रहे थे ना तो आप यह परसन समझ रहे हैं कि आप इनकी फीलिंग्स इतनी जाद हैं आपको लेके लेकिन यह बताना नहीं चाहरे क्योंकि इन्हें से लगता है कि इनके पास अभी वह सारी पावस नहीं है जिस पावस से वह आपके तरफ कहा पाए ठीक है क्योंकि यह जो परसन है थोड़ा से मतलब ऐसे हैं कि यह नीचे Patience No.16 6 plus 1 7 The Thinking Woman 47 7 plus 4 11 No.16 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 financial constraints देखिए मैंने कहा था वही आ रहा है यह आपको confirmation मिल रहा है कि ऐसी ही guaranteed situation ऐसी ही है ओके डोर्टु रोमेंस और एकार देखेंगे हम लोग सेवें चक्रा आर्खेंचल यूरियल तो मुझे लग रहा है आप लोगों मेंसे बहुत लोगों का रूट चक्रा जो है पूरी तरीके से इंबैलेंस है ठीक है पूरी तरीके से इंबैलेंस है जो बेस है जो पिलर है जो सोल का जो पिलर है वही खराब हो चुका है इस परसन का इस वक्त है फिर आपका दोनों का ही मुझे लग रहा है बैलेंस नहीं है के विज़ का रहा है तरीक है जो परसन का जो प्रसनब्स के इनके फाइनेश्यल से जोग रहें जिसके विज़ आपके तरफ आन पाते हैं लेकिन यह परसन बहुआ जादा रुमेंट्टिक अलीफ फील करें इस वक्त आपके लिए बहुत ज़ड़ा romantic feelings रखते हैं बहुत दद emotional feelings भी रखते हैं और यह person चाहते हैं कि इनका दिल का दरवाजा है वो खुल जाए आपके लिए जैसे भी करके हो सकते हैं कि इनके जो हर चक्र है वो भी blocked है ठीक है यह person के अभी life में anxiety issues यह person भी anxiety से जूज रहे हैं ना आपके तरफ आपाते हैं ना इनके career में growth हो रहा है ना financially यह कुछ ग्रो कर पा रहे हैं तो बहुत दद anxiety stress में रहते हैं साथ में the thinking woman तो यह person बहुत ददद सोचते हैं और थिंकिंग करते हैं आप दोनों के connection को लेके यह चाहते हैं कि सही समय पे कुछ यह बैं जाए उसके बाद यह आपको approach करें जिसके वैसे यह हो सकता है कि delay कर रहे हैं आ नहीं रहे हैं ठीक है तो इनकी यह person जो है थोड़ा सा यह hopeful भी है आपको लेके और इनने लगता है कि सही time पे यह person आपके तरह वापस आ जाएंगे और आप इनने accept कर लोगे फिर आप दोनों की जो है future में stability हो जाएगी साथ में ठीक है तो यह चीज़ डेफिनेटली यह person इस वक्त सोच रहे हैं ओके numbers में बता देता हुँ जो बहुत दो important है आपके लिए वह है 3, 10, 1, 11, 8 यह कुछ numbers आपके लिए important है तो चलिए हम देखते हैं उनके कुछ personal messages कि वह आपको क्या कहना चाहरे हैं इस वक्त या क्या सोच रहे हैं आपके लिए चलिए देखते हैं तो सबसे पहला है I want to feed you like a baby I want to cook share my favorite dish with you तो यह जो person है आपके लिए खाना बनाना चाहते हो सकता है कि इन्हें cooking का बहुत शौक हो यह पसंद हो यह फिर आप बहुत अधा food हो इन्हें पसंद हो आप दोनों ही हो शायद और आप दोनों यह एक दूसरी को खिलाना चाहरे हो तो यह person चाहरे है या ठीक है इमाजिन कर रहे है यही चीज़ को फिर है नंबर है नंबर 6 ठीक है तो आप दोनों के रिष्टे में बैलेंस चाहते है नंबर को जरूर देखिएगा 6 और 9 है तो कुछ लोग twin flame journey में हो सकते हो कुछ लोग soulmates हो सकते हो या फिर 69 आप लोग बहुत दिखता होगा ठीक है परसन चाहते हैं कि आप दोनों के बीच में बैलेंस आजाए आप दोनों दूर ना रहो लेकिन वह एक बैलेंस नहीं बना पा रहे है ठीक है तो यह विश कर रहे हैं काच यह बैलेंस बना पाते हैं जहां पर यह अपने केरियर को भी और अपने love life को भी equally समालते equally importance दे पात हैं seven number okay यह दूरिया मैंने मजबूरी में बनाई आए yes I was selfish तो यह परसन चाहते हैं कि अगर आपसे दूर हुए ना तो यह मजबूर थे यह जान बूचके नहीं नहीं किया यह आपको hurt करने के लिए नहीं किया था क्योंकि यह परसन उस टाइम थोड़ से selfish थे अपने बारे सारे आपके लिए तो फिर है I want you I want this relationship to grow I love you and I will gain patience to achieve देखी कांट में भी आया था पे पेशन का कार्ड आया था भी यहां पे देखिए patience का कार्ड है तो definitely यह जो person है यह आपको बहुत जादा प्यार करते हैं guys और यह चाहते हैं आप दोनों का रिष्टा grow करे आगे बड़े और यह person patience रखेंगे जब तक यह कुछ बन नहीं जाते और बनने के पार definitely आपके पास आएंगे और आपको यह achieve करेंगे ठीक है बस concentrate नहीं कर पाते हैं आपके बिना आपको बहुत मिस करते हैं और इन्हें ऐसा लगता है कि आप हो तो सब है वर्ना कुछ भी नहीं है ओके तो चलिए हम और भी messages देखते हैं उनके तरफ से सबसे पहला message है तू ही हकीकत तो सकते है यह person यह song सुन रहे हो इस वक्त या फिर यह person आपको यह वाला song डेडिकेट करना चाह रहे है तू ही हकीकत ख्वाब तू या फिर इस song में कुछ ऐसे messages हैं जो यह person feel कर इस वक्त मतलब आप ही reality हो और आप ही इनके dream हो the dream भी आया था वाओ कितने जादा specific messages है guys फिर है तुम्हारे बिना हर एक पल दर्द भरा लगता है तो आपके बिना यह person बहुत ज़्यदा sad रहते हैं guys बहुत ज़्यदा sad रहते हैं यह फिर मैं तड़प रहा हूं या तड़प रही हूं तुम्हारे लिए तो person बहुत ज़्यदा मिस्ट क ठीक है या फिर मैं गा देती हूं अभी थोड़े दर बाद में ठीक है फिर है तुम मेरी सुकून हो तो यह आपको अपना पीस मानते है फिर है I miss our conversation देखिये जो आप लोग बात करते थे उस पल को यह याद करते है मिस करते है फिर है your absence makes me sad आपकी कमी उन्हें बहुत सताती है बहुत दुखी हो जाते है वोग के तो यह एक सौंग मैं गा देती हूं यह वाला सौंग आप लोग के लिए तुही हकीकत ख्वाब तू दरिया तूही प्यासे तू तेरे दे की बेकरारे तू सुकू तू सुकू तू हम सफर तू हम कदम तू हम अबा मेरा देखो सुकून वाला भी आया लिरिक्स में और देखो यह भी भी है सुकून तू डफिनिटल यह परसन बहुत पार करते हैं आपको परसन बहुत जल लौटेंगे भी आपके पास तू गाइस यह थी आप लोग की रीडिंग आप लोग को पसंद है अगर पसंद है रिजू नहीं ठुई है तो प्लीज तू लाइक कमेंट शेयर और सब्सक्राइब मैं मिलती हूँ आप लोग को नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए बाबाई गाईस